नमस्कार दोस्तों, नवरात्री का पावंतियोहार प्रारंब हो चुका है दोस्तों, नवरात्रों का ये पावंतियोहार नौ दिनों तक मनाया जाता है इन नौ दिनों में मादुर्गा के नौ अलग-अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है नवरात्री के पहले दिन मादुर्गा के शेल पुत्री स्वरूप की पूजा की जाती है अपने दाहिने हाथ में त्रिशूल धारण किये बाए हाथ में कमल को शोबित किये व्रशप परसवार नवदुर्गाओं में प्रथम देवी शेल पुत्री है जिन्हें सती के नाम से भी जाना जाता है माता शेल पुत्रे की कथा के अनुसार एक बार प्रजापती दक्ष ने एक बहुत बड़े यग्य का आयोजन किया इस यग्य में उन्होंने सभी देवताओं को अपना अपना योग्य भाग प्राप्त करने के लिए आमंत्रित किया परंतु उन्होंने भोले नात को निमंतरन नहीं भेजा जब माता सती को यह ग्यात हुआ कि उनके पिता एक अत्यंत विशाल यग्य का अनुस्ठान कर रहे है तब उनका मन वहां जाने के लिए बेचैन हुआ उन्होंने भोले नात को अपने मन की सारी व्यथा बताई भोले नात बोले देवी प्रजापती दक्ष शायद हमसे किसी बात पर रुष्ट है इसलिए उन्होंने सभी देवताओं को अपना अपना यग्य भार समर्पित किया है परंतु उन्होंने हमें नहीं बुलाया ना ही हमें कोई सूचना भेजी इसलिए आपका वहां जाना उचित नहीं होगा भूले नात की यह बात सुनकर माता सती का मन शांत नहीं हुआ पिता के द्वारा किये गए यग्य में सम्मेलित होने और अपनी माता और बेहनों से मिलने की उनकी इच्छा और प्रबल होती जा रही थी माता के आगरह करने पर भूले नात ने माता सती को वहां जाने की आग्या दे दी पिता के घर जाकर माता सती ने देखा कि कोई भी उनसे प्रेम और आदर पूर्वक बात नहीं कर रहा केवल उनकी माता ने उन्हें स्नेह से गले लगाया बेहनों की बातों में व्यंग और उपहास सा अपने परीजनों के इस व्यवार से माता सती के मन को बहुत दुख पहुचा ये सब देखकर उनका हिदे शोग गलानी और क्रोध से संतप्त हो उठा वे सोचने लगी भूले नात की बात ना मान कर यहां आकर मैंने बहुत बड़ी गलती करी है वह अपने पती के इस अपमान को सहन ना कर सकी और उन्होंने अपने उस स्वरूप को वहीं योगागनी से जला कर भस्म कर दिया इस दुखत घटना को सुन कर भूले नात ने क्रोध में आकर अपने गणों को भेज कर दक्ष के उस यग्य का पूर्ण तहवित वंस करवा दिया सती ने योगागनी द्वारा अपने शरीर को भस्म कर अगले जनम में शैल राज हिमाले की पुत्री के रूप में जन्म लिया माता शैल पुत्री का जन्म शिला यानि परवत से हुआ है इसलिए इनकी पूजा अर्चना करने से जीवन में स्थिर्टा आती है इनकी पूजा अर्चना से बेवाहिक जीवन सुखद हो जाता है और घर में सुख सम्रद्धी आती है माता की पूजा अर्चना से मूला धार चक्र जागरत हो जाते हैं जिसके फलस्वरूप जीवन में स्पूर्थी और उत्साह का विकास होता है साथी साथ माता शेल पूत्री की पूजा अर्चना से चंद्रमा से जुड़े सभी प्रकार के दोश दूर होते हैं और भक्त को सौभाके की प्राप्ती होती है दोस्तों नवरात्रे के प्रथम दिन माता शैल पुत्री की पूजा सफेद रंग के विशेश खुश्पों से करें साथ ही साथ माता को सफेद मिठाई का प्रसाद चढ़ाएं और माता की तस्वीर के आगे कपूर अवश्य जलाएं पूजा के बाद माशैल पुत्री को गाय कगी अरपित करें जिससे माता आरोग्य काया का आशिरवाद देती हैं और व्यक्ती का मन एवं शरीर दोनों निरोगी रहते हैं दोस्तों यह थी नवरात्री के प्रथम दिन पूजी जाने वाली माशैल पुत्री की पावन कथा जै माशैल पुत्री